Hey guys, welcome back to my channel. Toyota Motors ने फाइनली उनकी न्यू Glanza को रिवील कर दिया है, जो बेसिकली मारुति सुजुकी की Baleno ही है थोड़े कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ। पर अगर पहली वाली जो Baleno और Glanza थी उनमें आपको बस लोगों का डिफरेंस मिलता था, बाकी लुक्स, इंटीरियर सब कुछ सेम था। पर इस बार हम कह सकते हैं कि Toyota Motors ने थोड़ी तो मेहनत करी है कि वो Glanza के लुक्स को Baleno से डिफरेंशिएट कर पाए। तो आज की इस वीडियो में हम Glanza का कंपैरिजन उसके ही भाई Baleno से करने वाले हैं कि आपको इन दोनों में से कौन सी कार कंसिडर करनी चाहिए आपकी रिक्वायरमेंट्स के अनुसार। तो वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बात करें इन दोनों कार्स के डायमेंशंस की, तो इन दोनों कार्स में आपको सेम ही डायमेंशंस मिलते हैं। जैसे इन कार्स में आपको 3990 mm की लेंथ, 1745 mm की विड्थ, 1500 mm की हाइट, 2520 mm का व्हील बेस और 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। अब बात करें इन दोनों कार्स के एक्सटीरियर फीचर्स की, तो Glanza के फ्रंट में आपको new bumper, new LED DRLs with LED fog lamps, new front grille, LED projector lamps और इसके बैक साइड में आपको एलईडी टेल लैंप्स मिलते हैं। वही Baleno में आपको Glanza से काफी डिफरेंट ग्रिल मिलती है, उसी के नीचे आपको इसमें कनेक्टेड एलईडी हेडलैम्प्स और कनेक्टेड एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं और उसके नीचे आपको फॉग लैम्प्स भी मिलते हैं। और बैक साइड की बात करें तो Baleno में भी आपको Glanza जैसे सिमिलर एलईडी टेल लाइट्स मिलते हैं। अब बात करें इन दोनों कार्स के टायर साइज की, तो Baleno और Glanza इन दोनों कार्स की बेस वेरिएंट्स में आपको 15 इंचेस के स्टील व्हील्स और इनके टॉप वेरिएंट्स में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं। अब बात करें इन दोनों कार्स के इंजन स्पेक्स की, तो Baleno और Glanza इन दोनों कार में आपको सेम इंजन मिलता है, जो कि एक 1.2 लीटर का petrol engine producing 90 horse power and 113 newton metres of torque. और इस इंजन के साथ आपको मैनुअल वेरिएंट में 22.25 और एएमटी वेरिएंट में 22.94 kmpl का माइलेज मिलता है। अब बात करें इन दोनों कार्स की सीटिंग कैपेसिटी और फीचर्स की, तो सीटिंग वाइज तो ये दोनों कार्स ही 5 सीटर है, पर इसमें चार ही लोग कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। और अब फीचर्स की बात करें तो Toyota Glanza में आपको heads up display, dual tone dashboard with dual tone seats, connected car tech, find my car function, 45 plus Toyota i connect features, 60-40 split function, rear AC vents, 9 inch की floating smart play pro touchscreen infotainment system with Android Auto and Apple CarPlay, heads up display, tilt and telescopic steering wheel, advance voice assistant, rear fast charging USB ports, 360 degree parking camera with 4 parking sensors and high performance UV glass. ये सारे फीचर्स आपको Toyota की Glanza में मिलते हैं। वही अगर Baleno के फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको 22.86 सेंटीमीटर की smart play pro touchscreen infotainment system मिलती है with Android Auto and Apple CarPlay. साथ ही में इसमें आपको dual tone interior, rear AC vents, front centre armrest with sliding function, rear fast charging ports, first in segment 360 degree parking camera and also first in segment heads up display, next generation Maruti Suzuki Connect app, cruise control, tilt and telescopic steering wheel, anti pinch windows, 60-40 split function and UV cut glass. ये सारे फीचर्स आपको Baleno में मिलते हैं। अब बात करें इन दोनों कार्स के सेफ्टी की, तो अगर सच्ची सच्ची बोलूं तो Baleno और Glanza ये दोनों कार्स ही उनकी सेगमेंट की सबसे अनसेफ कार है।
पहली वाली जो Baleno और Glanza थी उनको तो जीरो स्टार्स की सेफ्टी रेटिंग मिली थी, पर इस बार मारुति सुजुकी ने कहा था कि उन्होंने सेफ्टी को इंप्रूव किया है। पर अगर मेरी मानो तो ये बस मार्केटिंग स्ट्रेटजी है, अभी भी ये दोनों कार अनसेफ ही है। और सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो Glanza में आपको six airbags, vehicle stability control, antilock braking system with electronic brake distribution, hill hold control, ये सारे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। वही Baleno में आपको electronic stability program, ABS with EBD, six airbags, ISOFIX child seat anchors, seat belt reminder, rear parking sensors, hill hold assist, ये सारे फीचर्स मिलेंगे। तो अब बात करें इन दोनों कार्स की प्राइस की, तो Toyota Glanza की प्राइस स्टार्ट होती है from 6.39 lakhs and the top model cost 9.69 lakh rupees ex showroom India. वही 2022 Maruti Suzuki Baleno की प्राइस स्टार्ट होती है from 6.35 lakhs and the top model cost 9.49 lakh rupees ex showroom India. तो आते अपने वीडियो के फाइनल पॉइंट पे कि आपको इन दोनों में से कौन सी कार कंसीडर करनी चाहिए। देखो ये दोनों कार ही सेम है, इसमें आपको सब कुछ ही सेम मिलता है। तो अगर आपको सच में इन दोनों में से कोई कार खरीदनी हो तो आप दोनों की डीलरशिप पे जाओ, दोनों कार्स की टेस्ट ड्राइव करो, दोनों कार्स को एक बार पर्सनली देखो और जो पसंद आए वो ले लो। और अगर आपकी जगह मैं होता तो मैं ऑफकोर्स टोयोटा की Glanza लेता, क्योंकि तो यही था आज की इस वीडियो में। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और मेरे चैनल को भी प्लीज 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 सब्सक्राइब कर देना।